Hello, welcome to tech Sharmit. आज के सेशन में हम RPGLE का एक डीएस के बारे में देखने वाले हैं, जो है program status data structure. तो program status data structure क्या होता है, एक डीएस है जो हमारे को प्रोग्राम से रिलेटेड इंफॉर्मेशन प्रोवाइड करता है। तो उस डीएस से हम कुछ यूज़फुल इंफॉर्मेशन को हम अपने प्रोग्राम में यूज़ कर सकते हैं। तो अ, सबसे पहले हम एक मैं आपको डॉक्यूमेंट दिखाऊंगा जिसमें हम देख सकते हैं कि PSDS में कौन सी कौन सी पोजीशन पे हमारे को अ, किस तरह से इंफॉर्मेशन मिलती है। तो मैं अभी आपको डॉक्यूमेंट दिखाता हूँ। तो यहाँ पे आप देख सकते हो कि हम अ, एक डीएस बनाएंगे जो प्रोग्राम में बन रहा होगा, और यहाँ पे ये ये इन्फॉर्मेशन हम उससे कलेक्ट कर सकते हैं। जैसे प्रोग्राम नेम, तो उसकी जो फर्स्ट पोजीशन होगी वहाँ से टेन करेक्टर हमारे को प्रोग्राम नेम के लिए वो रिटर्न करता है। उसके बाद में program status, program previous status, program source statement, routine, इस तरीके से ये सभी इन्फॉर्मेशन हमारे को वहाँ पे मिलती है। ठीक है, तो यहाँ पे इस तरीके से आप पोजीशन, अ, हमारे को, अ, यूज़फुल होती है, हम पोजीशन देते हैं और फिर जो भी पर्टिकुलर, अ, इंफॉर्मेशन हमारे को उस प्रोग्राम से रिलेटेड चाहिए वो हम वहाँ पे यूज़ कर सकते हैं। अभी हमारे पास कुछ और ऑप्शंस भी होते हैं जो हम वहाँ पे देख सकते हैं। जैसे अगर मैं आपको दिखाऊं तो ये सारी इन्फॉर्मेशन भी हम इस डीएस से कलेक्ट कर सकते हैं। तो यहाँ पे क्या है, अगर ये सभी, अ, को हम इस तरह से साइज़ के साथ डिफाइन करते चलेंगे और एक भी स्किप नहीं करते बीच में, तो हमारे को इसकी स्टार्टिंग पोजीशन देने की रिक्वायरमेंट नहीं होती, वो सी-, पूरा सीक्वेंस में मिल जाता है। बट अगर हमारे को सीक्वेंस देनी है तो जैसे अगर हमारा, अ, फर्स्ट टेन कैरेक्टर मॉड्यूल और मेन प्रोसीजर का नेम बताता है, तो हम टेन प्लस वन इलेवेंथ पोजीशन से स्टेटस कोड के लिए पोजीशन दे सकते हैं। और अगर आपको सारी इन्फॉर्मेशन ही इस प्रोग्राम में यूज़ करनी है तो आप इस तरह से एज ए सीक्वेंस ये सब कुछ डाल सकते हो। तो इसमें आप देख सकते हो, आप source library, source file library देख सकते हो, उसका फाइल नेम, मेंबर नेम, तो इस तरीके से सब सारी इन्फॉर्मेशन ये हमारे को प्रोवाइड करता है। तो अब हम देखते हैं प्रोग्राम के अंदर कि प्रोग्राम में किस तरह से हमने इसको यूज़ किया है। यहाँ पे मैंने ये कंट्रोल ऑप्शन डिफाइन किए हुए हैं। उसके बाद में program status data structure को डिक्लेयर करने के लिए हम, अ, यूज़ कर रहे हैं D C L D S, जो हम नॉर्मली हर डी एस को डिफाइन करने के लिए यूज़ करते हैं। फिर डी एस का नेम, और यहाँ पे हम कीवर्ड जो यूज़ करते हैं वो होता है PSDS, मतलब program status data structure. और ये क्वालिफाइड है। क्वालिफाइड मीन्स हम जब भी इसकी वैल्यूज, इसकी फील्ड्स को एक्सेस करेंगे तो उसका डी एस का नेम डॉट वो फील्ड नेम के थ्रू हम इसको एक्सेस करेंगे। ओके, उसके बाद में अभी जो हमने डॉक्यूमेंट देखा था उसमें से मैंने कुछ इन, अ, फील्ड्स, अ, हमारे एग्जांपल के लिए पिक किए, जैसे प्रोग्राम नेम, प्रोग्राम लाइब्रेरी और नंबर ऑफ पैरामीटर्स। तो ये क्या होता है, नंबर ऑफ पैरामीटर्स हमारा प्रोग्राम जितने पैरामीटर एक्सेप्ट करता है वो हमारे को रिटर्न करेगा, और प्रोग्राम नेम रिटर्न कर देगा और प्रोग्राम की लाइब्रेरी रिटर्न कर देगा कि किस लाइब्रेरी में ये अवेलेबल है।
तो यहाँ पे उसके बाद में हमने एन डी एस किया और फिर इन तीनों चीज़ों को डिस्प्ले कराया और स्टार I L R on करके लास्ट रिकॉर्ड को ऑन किया इस प्रोग्राम को एंड करने के लिए। अभी मैं इसको कंपाइल करके कॉल करके दिखाता हूँ आपको। तो ये देखो, सबसे पहले इसने डिस्प्ले किया प्रोग्राम नेम, तो हमारे प्रोग्राम का नेम था PSDS। फिर इसने डिफाइन किया ज़ीरो, ज़ीरो मीन्स अभी ये कोई पैरामीटर एक्सेप्ट नहीं कर रहा है इसलिए ज़ीरो। अगर हम इसमें पैरामीटर रिसीव कर रहे होते तो वो नंबर ऑफ पैरामीटर शो करता है कि कितने पैरामीटर ये एक्सेप्ट करता है। और उसके बाद में ये लाइब्रेरी नेम, तो मैं अभी जो लाइब्रेरी यूज़ कर रहा हूँ वो है SHARMIT वन, तो ये हमारे को SHARMIT वन नेम से लाइब्रेरी शो कर रहा है। तो इस तरीके से अगर जैसे आपको और भी कोई इन्फॉर्मेशन रिक्वायर्ड है program status data structure के थ्रू, तो आप वो ले सकते हो। जैसे अभी यहाँ पे अगर आपको प्रोग्राम रूटीन देखना है तो वो यहाँ से पिक कर सकते हो, या बिलो में जो इन्फॉर्मेशन है जैसे सोर्स फाइल का name, source file library name, source member name, ये डिफरेंट डिफरेंट अपने करंट यूज़र अगर किसी को चेक करना है कि करंट यूज़र कौन सा है तो इस पोजीशन पे इसका हम कैलकुलेट कर लेंगे कि कौन से पोजीशन से स्टार्ट होता है और फिर उसका यूज़र कैरेक्टर टेन का डिफाइन करके वहाँ पर इजीली हम इसको यूज़ कर सकते हैं। तो mainly program status data structure उस केस में यूज़ आता है जब इस इन इंफॉर्मेशन को हमारे को अपने प्रोग्राम में यूज़ करना हो तो हम program status data structure को यूज़ कर सकते हैं। अगर जैसे प्रोग्राम में कोई एरर आता है, कोई एक्सेप्शन जनरेट होती है, तो उसके लिए भी हमारे को हमारा ये PSDS use करके पता कर सकते हैं कि किस तरह का एरर था, किस तरह का एक्सेप्शन जनरेट हुआ है। तो मेनली अपनी रिक्वायरमेंट के अकॉर्डिंग हम जो भी फील्ड्स उसमें यूज़ करना चाहते हैं वो यहाँ से यूज़ कर सकते हैं। आप अगर IBMI के ऑफिशियल साइट पे भी चेक करोगे तो यहाँ पे आपको सारी फील्ड्स का डिस्क्रिप्शन मिल जाएगी, किस फील्ड पे कौन सी इन्फॉर्मेशन है, तो उसको हम हमारे प्रोग्राम में यूज़ कर सकते हैं। तो आज के सेशन के लिए इतना ही था। नेक्स्ट सेशन में हम कुछ और RPGLE से रिलेटेड चीज़ों को देखेंगे और इस सेशन से रिलेटेड जो भी डॉक्यूमेंट मैं यहाँ पे यूज़ कर रहा हूँ वो मैं आपको ग्रुप पे शेयर कर दूँगा। तो मैंने यहाँ पे एक अपना डिस्क्रिप्शन में अपना Telegram का एक ग्रुप का लिंक शेयर किया है, तो आप लोग उसको भी ज्वाइन कर सकते हैं और वहाँ से वो डॉक्यूमेंट रेफर कर सकते हैं। So thank you for watching Tech Sharmit.